विंटर सीज़न में मशरूम खाने का मज़ा ही कुछ और है। नॉनवेज भी फेल है इस सब्ज़ी के आगे। इतना टेस्टी बनकर तैयार होगा और इसे हम बनाएँगे प्रेशर कुकर में। ना ही हमको मसाला पीसना है और ना ही अलग से भूनना है। बहुत ही सिंपल तरीका है। आप इस तरीके से बनाकर देखिएगा, एकदम लाजवाब सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। प्रेशर कुकर में बनाएँगे, बनाने में मुश्किल से दस मिनट लगेंगे। पहले भी मैंने कई रेसिपी शेयर की हुई है मशरूम की, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। तो प्लीज़ वीडियो को आप एंड तक देखिएगा। इसे बनाने के लिए मैंने मशरूम ले लिया है एक पैकेट। अगर मशरूम पीला हो तो आप उसको आटे से साफ़ कर सकते हैं, लेकिन ये वाइट ही था मशरूम तो मैंने इसको गर्म पानी से धो लिया है। तो इसका वुडी पार्ट हम हटा देंगे, जो डंठल होता है, और उसके बाद में मैंने इसको काट लिया है। ज़्यादा बड़ा हो तो तीन पीसेस में काट लें, नहीं तो हाफ़ कर लें। अब इस मशरूम में हम मसाला ऐड करेंगे। तो इसे हम पाँच मिनट के लिए मसाला लगा के रख देंगे। तो मैंने इसमें लगाया है चिकन का मसाला। आप कोई भी सब्ज़ी मसाला भी लगा सकते हैं। ये चिकन मसाला नॉनवेज नहीं होता है, आप देख सकते हैं उसमें ग्रीन मार्क है, वेजिटेरियन है हंड्रेड परसेंट। आप चाहे तो सब्ज़ी मसाला डाल दें। अब इसके लिए हमने प्याज काट लिया है, दो प्याज को बारीक बारीक काट लिया है, पाँच छः खलियाँ मैंने लहसुन की ली हैं, एक इंच टुकड़ा अदरक का मैंने ग्रेट कर लिया है और एक टमाटर लिया है। टमाटर आप दो भी डाल सकते हैं अगर छोटे हों तो, तो मैंने मीडियम साइज़ का एक ही टमाटर काट लिया है। अब हम तेल गर्म होने के लिए रख देंगे। तो मैंने एक बड़ा चम्मच तेल भरकर गर्म कर लिया है। जब सरसों का तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हमने उसमें जीरा, दालचीनी और तेज़पात पत्ता ऐड कर दिया है। उसके बाद में जो हमने प्याज काटे थे ना स्लाइसेस में, वो इसमें डाल देंगे। तो इस मसाले को हम बहुत ही आसान तरीके से पीस भी लेंगे इसी में और भून भी लेंगे। बहुत ही सिंपल तरीका है, जब भी जल्दी बनाना हो ना सब्जी आप इस तरह से बनाकर देखिएगा। अब प्याज को हम एक मिनट इसमें थोड़ा सॉफ्ट होने देंगे और उसके बाद में हम इसमें लहसुन और अदरक ऐड कर देंगे। तो लहसुन की कलियाँ भी हमको ऐसे ही डालना है, पीसना नहीं है इसको भी। और इसमें हम एक मिनट तक लहसुन अदरक डालकर थोड़ा फ्राई कर लेंगे। टमाटर को मैंने बारीक काट लिया है, तो अब वो टमाटर भी अब इसमें हम ऐड कर देंगे। तो मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे, दो मीडियम साइज़ के प्याज काट लें आप इसके लिए। पतला पतला स्लाइसेस करना है। और टमाटर भी मैंने छोटा छोटा पीसेस में काट लिया है, बहुत ज़्यादा बारीक भी ना हो और बड़े पीसेस भी ना हो। टमाटर डालने के बाद में हम इसे मिक्स करके अब इसमें हम मसाले ऐड कर देंगे। तो मैंने इसमें ऐड किया है आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। हमने मशरूम को भी मसाला लगाया ना तो उसमें भी थोड़ा मिर्ची होती है। वन फोर टीस्पून मैंने हल्दी डाल दी है इसमें और डेढ़ चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। तो मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें, आप हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं बाद में। अभी इसमें सिर्फ मसाला डालकर और थोड़ा सा हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे।
देखिए, थोड़ा सा मसाला भुन गया है। एक मिनट मसाले को हमने भून लिया है प्याज के साथ। अब इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। तो मैंने एक से डेढ़ चम्मच ही भरकर पानी डाल दिया है और इसमें थोड़ा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। नमक थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि हम बाद में मशरूम में भी डालेंगे। उसके बाद में इसमें हम विसल लगा देंगे। तो दो सीटी हमको लगानी है इसमें और दो सीटी में ये इतना सॉफ्ट हो जाता है ना कि जब आप इसको मैश करेंगे तो इजीली मैश हो जाएगा। मसाला पीसने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से आप चिकन भी बनाकर देखिएगा। अब एक कढ़ाई ले ली है मैंने और वो साइड में हमने विसल के लिए रख दिया है कुकर तो टाइम वेस्ट नहीं होगा ज़्यादा, फटाफट सब्ज़ी बन जाएगी। तो कढ़ाई में हमने एक चम्मच बटर डाल दिया था। बटर जब गर्म हो जाएगा तो मशरूम जिस पे हमने मसाला लगाया था वो हम इसमें डाल देंगे। चिकन मसाला, सब्ज़ी मसाला अगर आपके पास नहीं है तो आप लाल मिर्च और थोड़ा नमक हल्दी लगाकर रख सकते हैं। नमक ना डालें, हल्दी और लाल मिर्च लगाकर रख दें। अब मैंने ऊपर से आधा चम्मच नमक डाल दिया है और इसका गैस का फ्लेम हमने मीडियम ही रखा है और इसको हम फ्राई कर लेंगे। आप इसी वक्त इसमें चाहें तो हरी मिर्ची भी काट कर डाल सकते हैं, लेकिन बच्चे खाएँगे इसलिए मैंने ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाया है। इसमें मैंने शिमला मिर्च काट कर डाल दी है आधी लंबा लंबा स्लाइसेस करके। बस इसको एक दो मिनट ही फ्राई करना है। तो हम तब तक कुकर का मसाला भी देख लेंगे, चेक कर लेंगे। तो हमने कुकर खोल लिया है और आप देख सकते हैं इसमें अभी पानी है, पानी एकदम सूखा नहीं था। और इसको जब हम लहसुन को प्रेस करेंगे ना, वो अच्छे से एकदम सॉफ्ट हो गया है, बिल्कुल टूट रहा है आसानी से इस चम्मच से। तो इसी तरह का आप स्पून लें गोल वाला, जिससे आप अच्छे से इसको मैश कर सकें, या घोटा भी ले सकते हैं आप। तो इसको इस तरह से आप चम्मच को चलाएंगे ना तो पूरा प्याज भी अच्छे से मैश हो जाएगा और जो लहसुन टमाटर है वो सब अच्छे से मैश हो गया है। देख सकते हैं आप, पूरा मसाला अच्छे से एकदम मैश है, पीसने की ज़रूरत नहीं है हमें। अब यही इसी मसाले में हम मशरूम ऐड कर देंगे। तो ये जो मशरूम हमने फ्राई किया है ना, वो अब इसमें ऐड कर देंगे मसाले में और इसको मसाले के साथ हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जो हमने बटर में मशरूम को फ्राई किया है ना, उसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है, बहुत लाजवाब टेस्ट आता है। आप बनाकर देखिएगा इस तरीके से। तो एक मिनट हम मशरूम को मसालों में फ्राई कर लेंगे और उसके बाद में हम इसमें पानी डालकर और इसमें हम विसल लगाएंगे, क्योंकि काफ़ी थिक पेस्ट है। तो थोड़ा सा पानी डाल देंगे और दो सीटी लगा लेंगे, जिससे ये मशरूम भी कुक हो जाएगा और सब्ज़ी बनकर आपकी तैयार है। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा, कढ़ाई में थोड़ा टाइम लग जाता है, बाकी ये आसान तरीका है। मसाला भी अलग से नहीं भूनना है आपको। अब नमक मिर्च आप टेस्ट कर लें, कम हो तो और डाल दें और उसके बाद इसमें दो सीटी हम लगा देंगे। दो सीटी के बाद मैंने गैस फ्लेम ऑफ कर दिया था। उसके बाद थोड़ी देर में मैंने कुकर खोल लिया है। तो मशरूम बनकर एकदम तैयार है। थोड़ा सा हम इसमें कस्तूरी मेथी डाल देंगे।
और थोड़ा सा मैंने इसमें हरा धनिया डाला है। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। आप इस तरह से बनाकर देखिएगा, बहुत ही आसान तरीका है। इसी तरह से आप चिकन भी बना सकते हैं। और इस सब्ज़ी को बनने में मुश्किल से दस मिनट लगते हैं और फटाफट बनकर तैयार। तो देखिए ये काफ़ी थिक हो गई है ग्रेवी। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है और इसको गर्मा गर्म आप रोटी के साथ, पूरी के साथ, नान के साथ सर्व करें। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही लाजवाब सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकते हैं क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसे बनाने में। लंच डिनर कभी भी बनाएं। तो कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आपको मेरी ये मशरूम की रेसिपी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।